हाय गाइस, इस वीडियो में मैंने जो फाउंडेशन में Strings का लेक्चर छोड़ दिया था उसको मैं पूरा करने की कोशिश करूँगा। तो उसकी बिगिनिंग है ये। इस वीडियो के अंदर मैं आपको Strings की फंक्शनैलिटी समझाऊंगा, ठीक है। तो how do you declare a string, बस ऐसा लिखना होता है string एस और वो हो गया डिक्लेयर। असाइन कैसे करेंगे, ऐसे डबल कोट्स में हेलो लिख दो, असाइन हो गया। तो ये बनेगा कहाँ और कैसे बनेगा, ये लिखने से स्टैक में एस नाम का वेरिएबल बनेगा और हीप में कहीं पर, कहाँ पर ये नहीं मैं आपको बताऊंगा, हीप में कहीं पर हेलो स्टोर हो जाएगा और इसका लेटेस्ट एड्रेस है फोर के, तो यहाँ पर फोर के आ जाएगा। एक खास बात string के बारे में ये बोलूँगा, it is not just a character array. Character array के अलावा इसमें और चीज़ें भी हैं। कैरेक्टर एरे तो इसमें है ही है, ये कैरेक्टर एरे तो है ही है, लेकिन उसके अलावा इसमें और इन्फॉर्मेशन भी होती है, ठीक है। तो लाइए इतना थोड़ा थोड़ा हम करके देखेंगे, थोड़ा थोड़ा कोड करते रहेंगे, थोड़ा थोड़ा मैं आपको कंसेप्ट बताता रहूँगा। तो I have declared a string, यहाँ पर string डिक्लेयर कर लेते हैं S one equal to hello, ठीक है। इसको प्रिंट करा लेते हैं एस वन, इतना चला कर देखते हैं। तो ऑफकोर्स जब हम ये करेंगे तो हेलो प्रिंट हो जाएगा, हेलो प्रिंट हो रहा है। यूज़र से अगर इनपुट उठाना हो तो कैसे उठाएंगे, स्कैनर बनाना होगा आपको, S C N new scanner system dot in. तो दो फंक्शन है आपके पास यूज़र से इनपुट लेने के। वो दो फंक्शन क्या हैं, वो दो फंक्शन हैं, आप या तो यूज़ कर सकते हो स्कैनर डॉट नेक्स्ट, ठीक है, या यूज़ कर सकते हो स्कैनर डॉट नेक्स्ट लाइन। तो दोनों में फ़र्क बताऊंगा आपको। जैसे अगर आपने दो बार नेक्स्ट नेक्स्ट यूज़ किया और यहाँ पर इनपुट डाला A B C space bar D E F, तो नेक्स्ट होता है वो स्पेस बार तक ही रीड करता है। आपको एस वन में ए बी सी मिल जाएगा, एस टू में डी ई एफ मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हम लिख कर देख लेते हैं एक बार कि ऐसा है कि नहीं। स्कैनर डॉट नेक्स्ट से आपको पहले स्पेस तक आपको चीज़ मिल जाएगी। तो रन करके देखते हैं, एस वन से ए बी सी प्रिंट होगा और एस टू से डी ई एफ, बिल्कुल जैसा उम्मीद भी थी हमको, ठीक है। लेकिन अगर मैं नेक्स्ट लाइन किया होता, नेक्स्ट लाइन किया होता तो एस वन ही ए बी सी और डी एफ दोनों को रीड कर लेता और एस टू को तो इशू आ जाता, एक्सेप्शन आ सकती है। लाइए चला के देखते हैं। तो एक्सेप्शन आ गई, क्यों? क्योंकि एस वन ने पूरी लाइन को रीड कर लिया और एस टू को रीड करने के लिए कुछ मिला ही नहीं, ठीक है। तो अगर इस केस में आपको कुछ करना है तो दोनों को नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट लाइन कर लेते हैं और अगली लाइन में लिख लेते हैं G H I J K L. तो इसमें एस वन में A B C space bar D F आ जाएगा और एस टू में G H I space bar J K L आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं अभी बात करूँ हमने क्या क्या सीख लिया है, हमने string को, अम, मैं टिक लगाता जाऊँगा जो जो हमने सीख लिया है। We know how to declare a string, हमें थोड़ा सा अंदाज़ा है वो मेमोरी में कैसे होता है क्योंकि मैंने उसका पूरा अंदाज़ा दिया नहीं। हमने इनपुट लेना सीख लिया है, हमने आउटपुट देना सीख लिया है, ठीक है। अब इसके थोड़े से functions पढ़ेंगे हम। जैसे एक बहुत ज़रूरी फंक्शन है जो हम पढ़ेंगे, कैर एट और लेंथ, लेंथ, ठीक है। लाइए इन दो फंक्शनों को पढ़ें। तो मैं एक ही string रखूँगा।
सारे को कमेंट कर देता हूँ। जी, string S equal to scanner dot next line, मैं ऐसे उठा लूँगा। ठीक है, यहाँ पर दो string नहीं बनाते, एक ही string रखते हैं, A B C D E F. तो लेंथ, इसमें कितने कैरेक्टर हैं अगर आपको ये चाहिए तो लेंथ फंक्शन से मिलेगा आपको। एस तो यूँ प्रिंट हो जाएगी string, अगर उसकी लेंथ चाहिए आपको कितने कैरेक्टर हैं उसमें। तो एक खास बात यहाँ पर मैं जो आपको दिखाऊंगा, एरे में लेंथ एक डेटा मेंबर होता है और string में ये फंक्शन होता है, तो आपको फंक्शन की तरह कॉल करना पड़ेगा उसको। तो अगर से हम चलाएंगे तो हमें A B C D F और उसकी लेंथ सिक्स दिखाई देगी। A B C D F छः उसकी लेंथ है। खास बात क्या है, लेंथ इज़ अ फंक्शन, तो हमें लेंथ फंक्शन के बारे में मालूम पड़ गया। अगर आपको कोई कैर चाहिए हो, कैर चाहिए हो तो एरे में आप कैसे करते थे, एरे में आपको कैर निकालना है तो आप ऐसे करते थे ना, एस ऑफ ज़ीरो, एक एलिमेंट निकालना हो, इसमें ऐसा नहीं कर सकते। आपको किसी स्पॉट पे कुछ चाहिए पड़ा हुआ तो आप लिखेंगे S dot char at zero, तो इससे आपको A B C D F का ए मिल जाएगा। ठीक है, तो लाओ इसे करके देखते हैं कि ऐसा है कि नहीं। ज़ीरो या मैं टू एस करेक्टर रीड करता हूँ तो zero one two two C मिलने वाला है इस केस में हमें, तो सी निकाल दिया उसने, zero is A, one is B, two is C. ठीक है, तो अब क्या करेंगे हम, ऐसा करते हैं सारे कैर्स को प्रिंट कर लेते हैं, अलग अलग लाइन में सारे कैर्स को प्रिंट कर लेते हैं। तो I इक्वल टू ज़ीरो से आई लेस देन string की लेंथ तक का लूप लगाया, एक एक करके मैं सारे कैर्स को रीड करूंगा, S dot char at I, और उनको प्रिंट करा दूंगा। तो ये अलग अलग लाइन में मेरे सारे कैर्स को प्रिंट करने की ताकत रखता है ये कोड। लाइन चला के देखें तो अलग अलग लाइन में A B C D E F print हो जाएगा। तो ए हो गया प्रिंट, बी हो गया, सी हो गया, डी ई एफ सारे प्रिंट हो गए। ठीक है, तो कैर एट और लेंथ फंक्शन को यूज़ करके हम यूँ सारे कंटेंट को एक्सेस कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको कैर एट समझ में आ गया होगा, how do you get a char like that. अच्छा, कैर सेट भी कर सकते हैं क्या? जैसे एरे में तो एरे ऑफ जीरो पे टेन डाल दो तो टेन वैल्यू बदल जाती है, string में नहीं कर सकते हैं। string में you can not change the value of a character. Set char जैसी कोई चीज़ नहीं है। जो एक मैंने बच्चों को बहुत गलत कोशिश करते हुए देखा है, जैसे मैं उनको बोलूँ A B C D F का Z B C D F बना दो, तो पता है क्या कोशिश करते हैं, कैर एट ज़ीरो फिर जेड डालने की कोशिश करते हैं। ये नहीं हो सकता, this doesn't work. तो कोई तरीका नहीं होता कि आप string का कैरेक्टर चेंज कर सकें। string में से कैरेक्टर निकाल सकते हैं, चेंज नहीं कर सकते हैं। सेट कैर जैसा कुछ नहीं होता। ठीक है, उसके लिए कुछ और तरीके की क्लास होती है, string की जगह स्ट्रिंग बिल्डर होता है जिसको हम पढ़ेंगे और फिर वहाँ सीखेंगे। ठीक है, अब सीखते हैं सब string. सब string का क्या मतलब होता है, जैसे मैं बताता हूँ। तो सब string किस काम आएगी आपके, इसको छुपा के रख लेते हैं, छोटा सा जगह की कमी पड़ रही है। अम, हम्म जो हो गया उसको इधर लिखते रहेंगे। तो लेट से जैसे आपकी string जो है ना, उसमें मैंने ए बी सी डी डाल रखा है, ठीक है, ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। तो सबस्ट्रिंग फंक्शन इसका पीस निकालने में आपको हेल्प करती है। जैसे अगर मैं आपको बोलूँगा ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन, तो ये स्टार्ट पॉइंट से स्टार्ट होती है और एंड पॉइंट तक जाती है, लेकिन एंड पॉइंट वाले कैरेक्टर को लेती नहीं। तो जब मैं बोलूँगा ना string dot substring zero comma one, ऐसा अगर मैं बोलूँ ज़ीरो कॉमा वन, तो मुझे ज़ीरो से वन तक का वो ट्रैवल करेगी, लेकिन लास्ट कैरेक्टर को छोड़ के बाकी दे देगी। तो सबस्ट्रिंग फंक्शन में अगर आप ज़ीरो वन पास करेंगे तो आपको सिर्फ ए मिलेगा। ज़ीरो टू पास करेंगे, ज़ीरो से टू, ज़ीरो से टू तो ए बी मिलेंगे, आखिरी कैरेक्टर मिलता नहीं। ज़ीरो से थ्री पास करेंगे तो ज़ीरो से थ्री, आपने बोला ज़ीरो से थ्री, तो आपको ए बी सी मिलेगा, बस एंड पॉइंट नहीं मिलता। ज़ीरो से फोर लिखने पर आपको पूरी मिलेगी ए बी सी डी, ठीक है। ज़ीरो से फोर लिखोगे तो जो आखिरी होता है ना उससे पहले तक का रीड करती है ए बी सी डी, तब मिलेगा आपको। वन से टू लिखोगे तो वन से टू, वन से स्टार्ट हुआ टू तक जाएगा नहीं, बी मिल जाएगा। वन से थ्री लिखोगे तो वन से थ्री तो वन और टू मिलेंगे बी सी। वन से फोर लिखोगे तो पूरा बी सी डी, वन से फोर तो बी सी और डी। और आप टू से थ्री लिखोगे तो टू से थ्री लिखोगे तो आपको सी मिलेगा, टू से फोर लिखने पर सी डी मिलेगा, थ्री से फोर लिखने पर डी मिलेगा, बस थ्री से फोर और कुछ कर ही नहीं सकते। तो ये हो गया। अगर आप अब इसमें कुछ कॉमन मिस्टेक्स देते हैं, देखते हैं, जैसे आप वन से वन लिखकर आप सोचें कि आपको वन से वन लिखने पर बी मिल जाएगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि वो एंड से पहले पहले ही रीड करता है, तो आपको ब्लैंक मिलेगा, ठीक है। और अगर आपने कभी गलती से टू से वन लिख दिया कि टू से स्टार्ट होकर वन तक जाना है, तो उल्टा जाने का मतलब नहीं होता, ये स्टार्ट इंडेक्स है, ये एंड इंडेक्स है, तो यहाँ आपको एक्सेप्शन मिलेगी, यहाँ एरर हो जाएगी, यहाँ ब्लैंक मिलता है और यहाँ एरर हो जाएगी, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों पर एक बार थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं कि हाउ सबस्ट्रिंग वर्क्स। तो मैं इसको कमेंट कर देता हूँ और अंदाज़ा लगाते हैं how substring works. String S equal to A B C D, ठीक है। तो system dot out dot print line, मैं जैसे बोलता हूँ S dot substring, substring, और मैंने बोला वन से थ्री, तो वन से three, zero one two three, one से थ्री से बी सी मिलना चाहिए हमें। लाई चला के देखें क्या हमें बी और सी मिलता है। एरर मिली क्योंकि उसको सबस्ट्रिंग की स्पेलिंग नहीं मिली। सबस्ट्रिंग में क्या सब स्मॉल होता है? हाँ, मोस्ट लाइकली सब कुछ स्मॉल होता है।
तो बी और सी हमें मिल गया। ठीक है, एक बार ध्यान से देखना, मैं दोबारा से आपको करके दिखाता हूँ एक एक। ज़ीरो से ज़ीरो बोलूँ तो मुझे ए नहीं मिलेगा, ब्लैंक मिलेगा। ज़ीरो से ज़ीरो से कुछ नहीं मिला। ज़ीरो से वन बोलने पर सिर्फ ए मिलेगा। ज़ीरो से वन बोलने पर ए मिल गया। ज़ीरो से टू से ज़ीरो से टू बोलूँगा तो ए बी। अब आई थिंक ये पॉइंट प्रूव हो चुका है। ठीक है, कि आई से जे बोलोगे तो आई से लेकर जे माइनस वन तक के कैरेक्टर मिलेंगे। ठीक है, अच्छा <clears throat> अब एक इसका एक और वर्जन भी होता है। वो वर्जन पता है क्या होता है, जिसमें सिर्फ एक ही पैरामीटर पास करो तुम। अगर तुम दो पैरामीटर ना पास करो, तुम सिर्फ स्टार्ट पॉइंट पास करो, एंड पॉइंट देना भूल जाओ, जब तुमने वन लिख दिया और दूसरा पैरामीटर दिया ही नहीं, तो फिर वो वन से लेकर एंड तक सब कुछ दे देगा आपको। बी सी डी मिलेगा इस केस में आपको। देख लेते हैं चलाकर। तो अगर आप दूसरा कैरेक्टर देना भूल जाओगे तो वो एकदम एंड तक के सारे कैरेक्टर रीड कर देगा। ठीक है, तो अब मैं एक प्रॉब्लम करता हूँ हमारे सामने कि हमको सारी सबस्ट्रिंग्स प्रिंट करनी है ए बी सी डी की। एक लूप लगाकर सारी सबस्ट्रिंग्स प्रिंट करनी है। क्या क्या सबस्ट्रिंग्स हैं इसके अंदर? ए से स्टार्ट होने वाली है A, A B, A B C, A B C D, फिर बी, बी से स्टार्ट होने वाली B C, B C D. अगर हमें सारी प्रिंट करनी हो तो इतनी सारी हैं। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा? ज़ीरो वन, इसके लिए ज़ीरो टू, इसके लिए ज़ीरो थ्री, इसके लिए ज़ीरो फोर, इसके लिए one two, one three, one four, two three, two four, three four. तो मैं इसको क्या करूँगा, ध्यान से देखिएगा। बाहर रखूँगा एक आई, अंदर एक जे का लूप चलाऊँगा जो आई से आगे आगे चलता है और एकदम एंड तक जाता है, इक्वल टू लेंथ तक जाता है। जैसे चार है ना तो चार तक जाता है वो जे। ठीक है, तो लाइए ट्राई करें। अगर मुझे सारी सबस्ट्रिंग प्रिंट करनी होंगी तो ये देखिएगा मैं क्या करूँगा, बाहर I start point basically string dot length तक। ठीक है, तो देखना एक बार ध्यान से देखना, पहले आप कोड को देखो इधर, यहाँ देखिए स्टार्ट पॉइंट आपका शुरुआत में ज़ीरो था, end point one two three four रहा। तो जब आई आपका ज़ीरो था, जब आई आपका ज़ीरो था तो जे आपका one two three four, I से आगे से स्टार्ट हुआ और पूरी लेंथ तक गया। जब आई आपका वन था तो जे आपका टू थ्री फोर, आई से आगे से स्टार्ट हुआ और लेंथ तक गया। जब आई आपका टू था तो जे बना आपका थ्री फोर, आई से आगे से स्टार्ट हुआ एंड तक गया। जब आई आपका थ्री था तो जे फोर रहा। ठीक है, तो मैं ये बोलूँगा कि आई ज़ीरो होता है, फिर वन होता है, फिर टू होता है, फिर थ्री होता है। तो I zero one two three, I कभी लेंथ के इक्वल नहीं जाएगा, लेंथ माइनस वन तक ही जाएगा। तो आई घूम रहा है zero to length minus one और जे घूम रहा है आई प्लस वन से लेकर लेंथ तक। जीरो के केस में वन टू फोर गया वो, आई प्लस वन जीरो था ये, तो आई प्लस वन से स्टार्ट हुआ और फोर तक गया, तो आई प्लस वन से लेंथ तक। जब I one हो गया तो वो टू से फोर घुमाया, जब आई टू हो गया तो थ्री से फोर घुमाया, जब I three हो गया तो वो फोर घुमाया। तो हम भी यही करेंगे, आई जीरो से लेकर लेस देन लेंथ और जे J जो है वो आई प्लस वन से स्टार्ट होगा और less than equal to exactly equal to length तक जाएगा। ठीक है, और हम इसको प्रिंट कर देंगे system dot out dot print line S dot substring I comma J. लाइए इसे चला के देखें कि ए बी सी डी के सारे सबस्ट्रिंग प्रिंट करता है या नहीं करता। तो A A B A B C A B C D, B B C B C D, C C D और डी, हमारे सारे सबस्ट्रिंग इसने प्रिंट कर दिए। ठीक है, तो अब मैं उम्मीद करता हूँ आपको सबस्ट्रिंग फंक्शन यूज़ करना आ गया और प्रिंट सब सबस्ट्रिंग भी समझ में आ गया। सबस्ट्रिंग में मेन मेन बातें क्या है, मेन मेन बातें क्या है सबस्ट्रिंग में कि एक स्टार्ट इंडेक्स होगा, एक एंड इंडेक्स होगा। स्टार्ट से लेकर एंड तक जाएगा लेकिन एंड को प्रिंट नहीं करेगा। अगर एक ही पैरामीटर पास करोगे, सिर्फ स्टार्ट दोगे तो स्टार्ट से एंड तक सब कुछ प्रिंट कर देगा। अगर आप जीरो कॉमा जीरो लिखोगे या वन कॉमा वन लिखोगे तो ये ब्लैंक प्रिंट करेगा। टू कॉमा वन लिख दोगे तो एरर आ जाएगी कि स्टार्ट एंड से बड़ा है तो एरर आ जाएगी। ठीक है, तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आपको ये भी समझ में आ गया। अब समझाता हूँ दो string ऐड कैसे होती है। बहुत आसान है, दो string कैसे ऐड होती है। प्लस का ऑपरेटर लिखो, प्लस के ऑपरेटर से ऐड हो जाती हैं। जैसे आपकी एक string एस वन है हेलो और एक string एस टू है वर्ल्ड, तो आप एक string एस थ्री बना सकते हैं, एस वन प्लस बीच में एक space bar plus S two, तो हेलो स्पेस बार वर्ल्ड बन जाएगा आपका। ठीक है, ऐड ऐसे हो जाता है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो हेलो वर्ल्ड बन गया। ठीक है, अब खुद ही में चेंज लाने हो तो string में ये अच्छी चीज़ होती है, क्या चीज़ सही होती है उसमें, आप उसमें कैरेक्टर भी ऐड कर सकते हैं। जैसे ऐसे करके उसमें हेलो स्पेस बार अलग से ऐड कर लिया, फिर प्लस इक्वल टू करके डब्ल्यू ऐड कर लिया, प्लस इक्वल टू करके ओ ऐड कर लिया, ओ, तो ऐसे भी आप एक एक करके कैरेक्टर ऐड कर रहा हूँ। इस टाइम पे मैं string नहीं ऐड कर रहा, देखो सिंगल कोट लगा रहा हूँ, तो hello space bar W O print होगा इस केस में, नहीं होगा, एरर आएगी क्योंकि एस थ्री है ही नहीं, एस वन, तो hello space bar W O. और अमेजिंग बात यह है इसमें इंटीजर भी ऐड कर सकते हो तुम, टेन ऐड कर लो, हो जाएगा ऐड, ये टेन खुद को string में कन्वर्ट करके ऐड हो जाएगा, तो hello W O one zero बन जाएगा अपने पास। ठीक है, आई थिंक ये तुम्हें समझ में आया होगा। तो इसमें ना एक इम्पॉर्टेंट मैं तुम्हें एक चीज़ दिखाता हूँ, इसके बारे में मैं आपसे चाहूँगा आप विचार करें कि आंसर क्या आएगा। ठीक है, ये देखिएगा, मैं लिखूँ hello plus ten plus twenty, तो आंसर क्या आएगा? हेलो थर्टी आंसर आएगा या हेलो वन ज़ीरो टू ज़ीरो?
तो मेरा ऐसा कहना है आंसर आएगा हेलो वन ज़ीरो टू ज़ीरो, क्योंकि लेफ्ट टू राइट इवेलुएट होता है। तो पहले हेलो और टेन सॉल्व हुआ तो ये हेलो वन ज़ीरो बन गया। अब हेलो वन ज़ीरो एक string है, अब उसके सामने ट्वेंटी आएगा तो वो ट्वेंटी खुद को string बनाएगा, तो हेलो वन ज़ीरो टू ज़ीरो बन जाएगा। ठीक है, चला के देखते हैं। लेफ्ट टू राइट होने की वजह से हुआ है कि पहले हेलो और टेन इंटरेक्ट किए तो टेन ने खुद को string बना लिया तो हेलो वन ज़ीरो बन गया। फिर हेलो वन ज़ीरो ट्वेंटी के साथ इंटरेक्ट किया तो ट्वेंटी ने string बना लिया तो हेलो वन ज़ीरो टू ज़ीरो बन गया। लेकिन अगर ये होता one zero plus two zero, अगर ये ऐसा नहीं होता, ये ऐसा होता, ऐसा होता तो थर्टी हेलो आता। क्यों? पहले टेन और ट्वेंटी आपस में इंटीजर इंटरेक्ट किया तो थर्टी बना, फिर थर्टी प्लस हेलो बना, तब थर्टी ने खुद को अपग्रेड करके string बनाया तो थर्टी हेलो बनेगा इस केस में। इस केस में one zero two zero hello नहीं बनेगा, थर्टी हेलो। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ तुमको ऐड करना भी आ गया। तो ऐड करना तो काफ़ी आसान था, प्लस और प्लस इक्वल टू आपको समझ में आ गए। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ एक स्प्लिट होता है। स्प्लिट का काम क्या होता है, जैसे मैं आपको बड़ी सी string दे दूँ, ऐसे बड़ी सी string दे दूँ, A B C space bar D E F space bar G H I space bar J K L, और मैं कहूँ कि मुझे अलग अलग वर्ड चाहिए तो ये एक string में डाल के दे दूँ, तो आप इसको ना स्प्लिट कर लो, स्पेस के ऊपर स्प्लिट कर लो, तो ये इसका एरे बना देगा। आपको एरे में एक जगह ए बी सी दे देगा, एक जगह डी ई एफ दे देगा, एक जगह जी एच आई दे देगा, एक जगह जे के एल दे देगा। ठीक है, तो देखना इसको मैं करके दिखाता हूँ क्या है ये स्प्लिट। ये कई बार काम आता है आपको, इनपुट कई बार आपको कैसे मिल जाती है, आ, आपको एक साथ वर्ड दे दिए जाते हैं तो आप उनको अलग अलग करना होता है। A B C space bar D F space bar G H I space bar J K L space bar M N O. तो string का एरे पार्ट्स, पार्ट्स मिलेंगे मुझे जब मैं इसको स्प्लिट करूँगा स्पेस पे। ठीक है, तो ये पार्ट्स नाम का एरे बन जाएगा, जिसको मैं i equal to zero, i less than parts dot length. तो यहाँ पर लेंथ के सामने ब्रैकेट नहीं लगाऊंगा क्योंकि पार्ट्स एक एरे है strings का, पार्ट्स तो नॉर्मल एरे है ना। ठीक है, उसके अंदर string अगर यूज हो रही होती, string अगर खुद में यूज हो रही होती तो लेंथ का फंक्शन यूज होता, लेकिन वो एरे है strings का, वो तो सिर्फ एरे है। तो system dot out dot print line parts of I. ठीक है, तो उसने आपको अलग अलग पार्ट में तोड़ के दे देना है। एक में ए बी सी डाल देगा, एक में D F G H I अलग कर देगा, जे के एल अलग कर देगा, एम एन ओ अलग कर देगा। तो लाइए चला के देखें इसे। तो जैसा हमारा विचार था एग्जैक्टली वैसा ही है। अच्छा, इसमें ये नहीं है कि आप सिर्फ स्पेस पे स्प्लिट कर सकते हो। अगर एक कॉमा से सेपरेटेड होती तो जिससे तुम कहोगे उससे स्प्लिट कर देगा। जैसे मैं इसको कॉमा से सेपरेट कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये देखो ए बी सी अलग करेगा, डी एफ अलग, जी एच आई अलग, और लास्ट वाले पार्ट में J K L space bar M N O डाल देगा। तो इस पर ये चार ही होगी लेंथ। ध्यान से देखना आउटपुट को, आउटपुट को ध्यान से देखना। ए बी सी अलग, डी ई एफ अलग, जी एच आई अलग और J K L M N O एक साथ आ गए। ठीक है, क्योंकि इसने कॉमा पे स्प्लिट किया है। तो I think तुम्हें स्प्लिट समझ में आ गया।
तो इस वाली वीडियो का तो पर्पज़ ही तुम्हें सिर्फ फंक्शन सिखाना है कि string में क्या क्या फंक्शंस होते हैं। अब कंपैरिजन के लिए डबल इक्वल और इक्वल्स होता है और एक कंपेयर टू होता है। इन दोनों को हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर मैं Strings की मेमोरी के कंसेप्ट्स के बारे में बात करूंगा। तो वहाँ पर हम डबल इक्वल टू और इक्वल्स को समझने की कोशिश करेंगे और कंपेयर टू भी वहीं डिस्कस होगा। तो मिलते हैं उस अगली वीडियो में। Thank you very much.